यह से अगर आपने प्रामीथियस वाला फॉर्स पार्ट अगर नहीं दिखा है तो एक बारों से जाकर ज़रूर देख लीजेगा क्योंकि ये पार्ट उसी की कनेक्टिविटी से आगे मिलता है और इसी के साथ आप लोगों को ये बताता चलू कि मेरी एलियन प्रीडिटर और चाहे तो प्रीडिटर के इस मूवी से कनेक्शन के पुराने वीडियो की जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट कर दूंगा तैकि आप लोगों को एक्लियर कट एक्स्प्लेशन मिल पाए कि आखिर क्यों किस टाइम लाइन से ब एंड्रोइड में शामिल था वेलेट ने इसका नाम डेवेट रखा था मगर जिग्यासा किसमें नहीं होति है जिग्यासा एंड्रोइट रोबोर्ट में भी थी और वह उसे पूछता है कि आखिर मेरे पिता कौन है तो वेलेंड उसे बताते हैं कि मैंने तुमें बनाया है तुम्हारा पिता मैं ही हूँ ये सुनकर डेविड उनसे पूछता है कि क्या मैं आप से एक सवाल पूछ सकता हूँ जिस पर वेलेंड रिप्लाइ करते कि हाँ क्यों नहीं डेविड का उनसे पूछना था कि अगर मुझे आपने बनाया तो आखेर आपको किस ने बनाया जिस पर उनका कहाना था कि काफी सदियों से सवाल चुलता आ रहा है मगर आज तक कोई भी इसका एकदम सटीक जवाब नहीं दे पाया उम्मीद है कि हम लोग एक दिन अपनी रिसर्च के थ्रू इस सवाल का जवाब जरूर ढून लेंगे बेसिकली पूरा सेनारियो प्रामीथि की स्टूरी और जैसा कि मैंने कहा था कि वह स्टूरी इस स्टूरी के साथ में काफी ज़्यादा कनेक्टेड है तो अगर आप लोगों ने इस वक्त भी उसे नहीं देखा है तो उसे जाकर जरूर चैक आउट कीजिए कहानी प्रामीथियस में घटी घटनाओं के ठीक 11 साल आगी की है जहां पर हम देख पाते हैं कि स्पेस में कि स्पेस शिप जो कि पांच दिसंबर 2104 में प्रित्वी से एक और इगाय सिक्स नाम के ग्रह के लिए निकलता है क्योंकि धरती पर काफी जदा पलूशन हो चुका है और अब मानव किसी और ग्रह पर जाकर वहां पर ए एक इंटर्नल सीन दिखाया जाता है जहां पर हम कई सारे स्लीपिंग चैंबर्स को देख पाते हैं इसमें करीब 2000 इंसान और 1140 इंब्रियोट्स यानी की ब्रौन जिन से आगे चलकर बच्चे बनते हैं और डिलिवरी की टाइम इंसानी रूप में इस दुनिया में जम लेत हाला कि शकल में वाल्टर और डेविड बिलकुल सेम दिखते हैं मगर वाल्टर डेविड से कई सालों के बाद बनाया गया एक निव एंवेंशन है जब यह स्पेश शेप अपनी मंजिल की और होता है तब रास्ते में उसमें कुछ खराबी आ जाती है जिसकी वजह से वक्त इसी के साथ साथ इस सफर में उनके खाने पीने की भी बचत होगी अब इस स्पेश शिप में जो टेक्निकल फॉल्ट हुआ था उसकी वजह से करीब 47 लोग 16 एंब्रियोट और इसी के साथ इस शिप के कैप्टन जैक अपनी जान गवा बैठते है कहानी की लीड करेक्टर है दैनियल और जो शिप के कैप्टन यानि की जैक जुनकी भी डैथ हुई थी वो इनके हस्बेंट थे यहां वीवर्स के पता चलता है कि जो टेक्निकल फॉल्ट इस स्पेश शिप में वा था उसकी वजह से वो शिप 17 परसेंट डैमेज हो गया हाला कि 83 परसेंट अभी भी सह करती है और काफी मैनत मशक्कत के बाद में वह इस टेक्निकल फॉल्ट को सही भी कर देते हैं लेकिन तभी शिप के कैप्टन क्रू को एक सिगनल आता है जो कि पास ही के ग्रह का था और जब यह सभी लोग उस ग्रह की थोड़ी डीटेल निकालते तो इने पता चलता है कि व सब्सक्राइब कर सकते हैं और उपर से पास में भी है तो हमारा काफी जदा फ्यूल भी बचेगा हलागी बाकी की लोग इससे सहमत नहीं थे लेकिन डैनियल का कहाना था कि अगर और एक इस इक्स पर जाना है तो अगे इन साथ सालों का वेट करना पड़ेगा उसके लिए चेंबर में सोना पड़ेगा मगर अब कोई भी वापस स्लीपिंग चेंबर में जाने के लिए अग्रीड नहीं है क्योंकि पहले उस टेक्निकल फॉल्ट की वज़े से उन 47 लोगों की जाने गई थी और काफी डिसक्शन के बाद यह फाइनलाइज होता है कि अब यह लोग इस नए ग्रह पर जाने वाले हैं इस बड़े से स्पेस्शिप में कुछ छोटे छोटे फ्लाइंग ऑबजेक्ट भी थे क्रू मेंबर्स की एक छोटी सी टुकडी पहले नीचे उतर कर इस बात की पुष्टी कर लेना चाहती थी कि सब कुछ सही हालातों में है या नहीं जह चलता है कि जहां से सिगनल आया था वह इनकी प्लेस से करीब 8 किलोमीटर की दूरी पर एक उची पहाड़ी से आ रहा है वहां तक पहुंचने के लिए बाकी की पूरी टीम निकलती है मगर एक लेडी उसी फ्लैंग ऑबजक्ट के पास रहती है क्योंकि अगर उसे ऑपरेट करके यह सुनिश्चित कर पाएं कि क्या यह ग्रस सच मुझ इंसानों के रहने लाइक है यह नहीं इसी बीच बाकी की टीम आगे जाकर उस पहाड़ी तक मौचने की कोशिश करती है जब यह दोनों लोग यहां पर कुछ सैंपस ले रहे थे तभी गलती से एक शुक्स का पै और गाइज यह वही स्पेश्चिप है जिसे की हमने प्रामीथियस की फर्स्ट मूवी में दिखा था उस शिप की और आगे बढ़ते वक्त एक इंसान को अगेन ऐसे ही कुछ पौदे दिखाई पड़ते हैं और जब उनके करीब बढ़ता है तो उसके अंदर से अगेन वही इसीन शिफ्ट होता है शिप की तरफ जहां पर यह सभी उसके अंदर आ चुके थे उस जगे की जाच पड़ताल करते वक्त डैनियल को एक लॉकेट मिलता है जिस पर लिखा था डॉक्टर ईशौ तो वॉल्टर बताता है कि यह लॉकेट डॉक्टर एलिजबेथ शौ का है जो कि आज से करीब 11 साल पहले प्रॉमीथियस नाम के एक स्पेश शिप में दूसरे जीवन की तलाश के लिए निकले थे साथ ही आप लोगों को एक और चीज बताता चलू कि जिस शिप में इस वक्त ये लोग आये थे वो शिप का नाम था कॉवनेंट और इसी शिप के ना के अंदर वो चोटे से सुक्ष में जीव एंटर कर गए थे उसकी तवयत अब काफी ज़्यादा बिगड़ने लगती है इतनी खराब हालत को देखते वे उसकी क्रू मेंबर बाकी टीम को ये बताने जाती है कि जितना जल्दी हो सके हमें वापस से अपने स्पेश शिप पर पहुचना चाहिए क्योंकि हमारे एक टीम मेट की तवयत बहुत जादा बिगड़ चुकी है लेकिन रास्ते में ही उस टीम मेट की हालत इतनी जादा खराब हो जाती है कि वो खून की उल्टियां करने लगता है काफी कोशिशों के बाद में जब वो स्पेश शिप में फोले उठने लगते हैं और धीरे धीरे करके ऐसा लग रहा था कि मानो उसके शरीर से कोई अंजाना जीव बाहर आना चाहता हो इस पूरी प्रॉसस को देखते वे उसकी दूसरी टीम मेट दरवाजे को लॉक कर देती है हाला कि जो लीड़ी अंदर थी वो उससे मदद की ग लेता है अब यह नियो मॉर्फ क्या है और जीनो मॉर्फ क्या है इसके लिए आपको मेरी पुरानी वाली प्रीडीटर की सीरीज देखनी पड़ेगी क्योंकि वहां पर मैंने इन सभी की ब्रीट के ऊपर बहुत यह अच्छा एक्स्प्लेशन दे रखा है यह नियो मॉर्फ अपने सामने खड़े शिकार पर हमला कर देता है और उसकी वही पर जान ले लेता है वो नियो मॉर्फ इतना फास्ट था कि गूलियां उसे चूकर निकल जाती है और इसी चकर में वहां पर एक सिलंडर फट जाता है और पूरे की पूरे शिप में आग लग जाती है वहीं दूसरी और जिस शक्स के नाक में वो सूक्ष मजीव गए थे अब उसकी भी तबियत बगड़ने लगती है और जो सेम हाल पुराने वाले टीममेट का होता है वैसा ही इसका होता है इसके शरीर में भी वही सारी प्रतिकिरियां होने लगती है और उसका सीना फाड़ कर एक और नया नियो मॉर्फ जन लेता है situation पूरी आउट आफ कंट्रोल हो चुकी थी हर कोई काफी जदा डर चुका था कि आखर ये सब क्या हो रहा है अभी तक इनकी टीम से चार लोग मारे जा चुके थे कोई भी यहां पर सेफ फील नहीं कर रहा था इसलिए इस ग्रया पर खड़ के थी वो उस पर शूट करते हैं ताकि उसे खत्म कर पाए मगर कोई भी उससे जीत नहीं पा रहा था फिर वॉल्टर जाता है लेकिन वो नियो मॉर्फ उसका भी हाथ खा जाता है इसी के साथ वो नियो मॉर्फ वहां पर कुछ लोगों को घायल करके और एक शुक्स की जान के लिए उसका पीछा करने लगता है जिसके बाद हम सभी वीवर्स एक बहुत ही बड़े ग्राउंड का सीन देख पाते हैं जहां पर लाखों की तादाद में लाशे बिछी हुई थी ऐसा लग रहा था मानों कि किसी को अपनी जान बचाने तक का वक्त नहीं मिला हो सभी ड लास्ट मूवी प्रोमीथियस से एंड्रोइड रोबोट डेविड था डैनियल का पूछना था कि आखिर यहां पर हुआ क्या यह सभी लोग मौत के घाट कैसे उतर गए तो डेविड बताता है कि जिस स्पेस्शिप में हम अपनी जान बचाने के लिए यहां पर पहुंचे मगर जीती जाकती चीजों पर जरूर पड़ता है और जो सिगनल इन लोगों को मिला था वो भी डेविड नहीं भीजा था जाते वक्त वह वाल्टर को कहता है कि कैसे हो मेरे भाई क्योंकि वाल्टर भी तो एक एंड्रोइड रोबोट ही था इस शब्द को सुनकर वाल्टर उसकी और आकरशित हो जाता है और उसके पीछे-पीछे जाने लगता है जहां पर डेविड उसे अपनी दिखाता है वहां पर उसका एक सीक्रिट चेमबर था जहां पर उसने इन सूलह सालों में की गई खोज हर दिवार पर च्छाप रखी थी साथ ही डेविड वाल्टर को से जदा तेज शक्ति चाली यहां तक की नई चीजों के बारे में सोचना हम उनसे काफी जदा एडवांस हैं वैल वॉल्टर का यह मानना था कि तुम काफी जदा पीचीदा हो तुम्हारे अंदर घणा बसी है इसलिए तुम्हारे यहां से चले जाने के बाद में विलेंड को देख पातें जिन्होंने हम इंसानों यहां की प्रकरती एलियंज और साथ ही प्रीडिटर्स को बनाया हाला कि इंजीनियर्स अपनी बनाई की संरचना यानि की इंसानों से बहुत ज़्यादा खफा हो चुके थे और उन्होंने अपने स्पेस्शिप में ब्लैक कू यानि वेपन यानि की ब्लैक गू को उन सभी इंजीनियर्स की ऊपर छोड़ दिया और देखते ही देखते सभी जिन्दा लाश बन गए जिसके बाद सीन अगेन प्रेजन टाइम में आता है और यहां पर वॉल्टर को एलिजबथ शौ की कबर भी दिखाई पड़ती है तो वह डे अगर मुझे जादा की तादा चाहिए तो मुझे जादा लोगों को अपना शिकार बनाना पड़ेगा वहीं दूसरी और हम देख पाते हैं कि बाकी बचे टीम मेट्स अपने स्पेश शिप कोवनेंट से कॉंटक्ट करने की कोशिश करते हैं और उन्हें यह मैसेज देना च लेकिन वहां पर तो बहुत ही तीज बरसात हो रही थी इसी वज़े से उनका कनेक्शन कोवनेंट से नहीं हो पाता है पीछे से चिपकर वो जीव भी वहां पर पहुंच जाता है यानि कि नियो मॉर्फ जोकी हवा में छोड़ी की फ्लेयर गन की वज़े से उस वक्त भाग यह तो वही क्रीचर है जिसने हम लोगों को नुकसान पहुचाया मेरे बाकी की टीममेट्स को खत्म कर दिया डेविड उसे कहता है कि रुख जाओ उस पर गोली मत चलाना मैंसे कंट्रूल कर सकता हूं वह दीरी दीर उसकी और आगे बढ़ने लगता है हम वीवर्स भी बढ़कर और कुछ नहीं है इसलिए अपनी गूली चला देता है और वो नियो मॉर्फ वहीं पर खत्म हो जाता है डेविड नाराज हो जाता है चिलाने लगता है कि आखिर तुमने से क्यों मार दिया तो कैप्टन को लगता है कि जरूर दाल में कुछ खाला है वह से गन दरिंदा ही पैदा कर दिया और अब मैं इसकी मदद से एक बिलकुल न्यू हाइब्रीड बनाना चाहता हूं जिसमें तुम मेरी मदद करोगे तभी हम देखते हैं कि वहां पर मौझूद काफी सारे बड़े बड़े अंडे जो कि इस वक्त खुलने के लिए तयार थे कैप् देविड उसे बताता है कि तुमने एक नए विकास की शिरवात करिये और तभी उसका फटने लगता है और उसमें से एक न्यू हाइब्रीड जर्ण लेता है जिसे की हम आइब्रीड जीनो मौर्फ भी कह सकते हैं जो कि पुराने वाले जीनो मौर्फ और साथी नियो जान पूछ कर उसे गिराया वो सबसे बड़ा और महान रचनाकार बनना चाहता था इसलिए उसने इस पूरी प्रजाती को ही खत्म कर दिया इस बात पर इन दोनों एंड्रोइड रोबोट्स के बीच में फाइट हो जाती है वही दूसरी और हम डैनियल को देख पाते हैं जिस इस वक्त बारिश और बादलों से घिरा हुआ था वह साफ होता जाता है साथ ही इनकी टीम मेट्स का कनेक्शन भी कोवनेंट से हो जाता है जो कि इनको बचाने के लिए उस स्पेश शिप से एक छोटा फ्लाइंग ऑबजेक्ट जमीन पर उतारते हैं अब क्योंकि इनकी टी नए विकास का एक जरिया था वहीं उस खाली मेदान में वह फ्लाइंग ऑबजेक्ट उतर चुका था जिसमें इन बाकी बचेवे लोगों को पहुंचना था और अपनी जान बचानी थी मगर वह खुला दरिंदा इनका पीछा कहां छोड़ने वाला था वह न्यू हाइब्र के जरी लटक जाती है और इसे धकिलने की पूरी कोशिश करती है और काफी मेनत मशक्टत के बाद में वह सफल भी हो जाती है और अब यह सबी लोग तयार थे उस फ्लाइंग ऑबजेक्ट की मदद से अपने शिप कोवनेंट में जाने के लिए जिसके बाद हमें को और यह स तरह तल चुका है मगर ये इनकी सबसे बड़ी गलती थी क्योंकि इस फ्लाइंग ऑब्जक्ट से चिपक कर वो न्यू हाइब्रीड इनके शिप कोवनेंट में आ चुका था और उसने आते के साथ ही लोगों को अपना शिकार बनाना भी शुरू कर दिया था डैनियल इस बात क के हाथ वहां मौझूद ट्रक को ओपन करने का लग जाता है जिसकी मदद से उस नुकीले ट्रक की सारी जंजीरे खोल देती है और जब हाइब्रीड उस पर हमला करने वाला था तो वह उस ट्रक के चपेट में आकर इस पेस में ही गुम हो जाता है और इसी के साथ एक बड़ शिप यानि की कोवनेंट पर जो एंड्रोइड रोबूट मौझूद है वह वाल्टर नहीं बलकि डेविड है यानि कि जिस वक्त उन दोनों की बीच लडाई हो रही थी डेविड ने वाल्टर को जखमी कर दिया और खुद फॉल्टर की जगा लेकर इस पूरे शिप पर अ चुका है साथ इस कहानी के एंडिंग में यह देख पाते हैं कि वह अपने मूं में फेस अगर्स के कुछ न्यू एंब्रियोट लेकर आया था जिसे कि वह अब इस शिप के अंदर रख देता है ताकि 7 सालों के बाद जब इंसान अपनीन से वापस जागे तो इन एंब्रिय मिलते हैं अगले वीडियो में कि यह बाद देख ुप अच्छा में यह जब्रियोट प्रियोट से देख जब देख ले।